नमस्कार अनादी टीवी देख रहें आप और माहूं आपके साथ नंसी शर्मा आईए बुलचिन किश्ट बात करेंगे बड़ी कबर के साथ में जहां आपको बताते चलें कि बड़ी कबर जोकी बोपाल से सामने आ रही है यहां डॉक्टर मोहन यादव का आज इंडॉर और दौरा है इन दौर में पार्टी प्रत्याश्री का नामांकन विदाखिल कराएंगे जहां रतलाम में सी एम यादव जन सभाव भी करते दिखाई देंगे तो आज सी एम डॉक्टर मोहन यादव इंडॉर और रतलाम के दौरी पर रहेंगे आपको बता दी कि इन दौर में पार्टी प्रत्याश्री के लिए वोटो की अपील यानि कि वोटो की मांग करेंगे तो इधर रतलाम में सी एम यादव जन सभावी करते हुए नजर आएंगे यानि कि आज मालवा पर सी एम मोहन यादव का दौरा रहेगा और मालवा पर इस बार वीज़ोई की नज़र च पर फोकस करती हुई यहाँ पर चुनावी सभा करेगी रतलाम में दरसल उनकी चुनावी सभा होगी लेकिन उसके पहले इन दौर में अपने पार्टी प्रत्याश्री के लिए वोटो की अपील करते हुए नजर आएंगे चुनाओ बेयादी तिल्चस इस बार का मध्यप्र जीती जीतेगी हाला कि देखने वाली बात होगी कि कौन किस दावे पर खरावतर पाएगा फिलाल सी एम डौक्टर मोहनी आदव आज इंदौर रहेंगे इंदौर के साथ साथ रतलाम में भी चुनावी सभा चुनावी दौरावे करेंगे जहाँ पर एक बड़ी जुन सभा को संबोधित करते हुए यहाँ पर जनता से वो जुकी अपील करते हुए नजर आएंगे तो आज का दिन बेअधिकास चुकि मालवा के लिए हास से ये दिन बेअधिकास हो जाएगा मालवा के दौरे पर आज दौक्टर मोहनी आदव रहने वाले हैं मालवा के ही वे निवासी और आज एक बार फिर मालवा में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे ज़ादा जानकारी लेंगे सयोगी दौर्गेश हमारे साथ में जोड़ जुके हैं दौर्गेश आज सीएम डौक्टर मोहनी आदव इंदौर के दौरे पर यानि की मालवा पर एक बार फिर बीज़ोपी की नजर देकिन एंसी मद्रदेश के में खुंदरी डौक्टर मोहनी आदव आज इंदौर और रतलाम जिले के प्रवाश पर रहेंगे इंदौर से उस भारती जनता पारटी के उम्मिदबार शंकर लालवानी और रतलाम से अनीता नागर सिंग चौहान के पच्छ में चुनावी जनसभा करेंगे और जो साड़े दस बजे शिड्यूल आया है मुकमंत्री डौक्टर मोहनी आदव को वो साड़े दस बजे इंदौर पहुँचेंगे और इंदौर में पार्टी प्रत्यासी जो है उनका नामांकन दाखले कराएंगे उसके साथ ही जनसभा को संबोदित करेंगे वहीं दो पहार एक वजे रतलाम लोगसभा छेतर में पहुच करके जाबवा में एक बड़ी चुनावी जनसभा करेंगे अनीता नागर सिंग चोहान के पच्च में वोट मांगेंगे जनता से और अपनी सरकार की काम काज का रिपोर्ट पेस करेंगे जनता के सामने और जिस प्रकार से दूसरे चरण के चुनाओं के लिए अब तक भारती जनता पार्टी ने अपनी पूरी ताकत जोकी थी उसी क्रम में भारती जनता पार्टी लगातार मिसन 29 में कामियाभी पाने के लिए लगातार उनके दिगजों के दोरे हो रहे हैं उसे क्रम में मुखत्री डक्टर मोहनियादव लगातार एक दिन में दो से तीन जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं और जनसभा के माद्यम सो लोगों को भारती जनता पार्टी की जो काज काम काज हैं और जो विकास की नीतियां हैं विकास के कारियों को पलब्दी को बताते हुए साथ ही विपच पर हमला बोलते हुए कही न कहीं जो जनता है जनताओं से आशिरवाल लेने का काम करेंगे बिल्कुल दुर्गेश चुकि मालवा पर देख पा रहे हैं कि अक्सर ही दौनों ही पाटियों की नजर होती है चाहे फिर वो बीजेपी हो या कॉंग्रेस हो और अन्य दल्भी यहां पर कही न कहीं अपना दमकम भरते हुए नजराते हैं वैसे में अगर एक प्रमुक पाटी बीजेपी की हम बात कर रहे हैं तो CM चुकि लगतार मालवा के दौरे पर हैं। वे खुद मालवा से आते हैं और एक बार फिर मालवा के दौरे पर वे जा रहे हैं। शुना हुए तो 29 में 27 सीटे जीती थी कई न कई बीजेपी इस बार उत्साहित है और जिस प्रकार से पूरे देश में आपकी बार 400 पार का नारा लेकर के भारती जनता पार्टी चल रही है वही मद्दप्रदेश की नजरिया से हम देखे तो मद्दप्रदेश में मिशन 29 में भारती जनता पार्टी जुटी हुई है और यह जो मालवा अंचल की बात की जा रही है मालवा अंचल खास दोर पर चुकि बीजेपी चुकि अनीता सिंग नागर सिंग चोहान को टिकट दिया अरतलाम से लेकिन जो शिटिंग एंपी हैं इन दौर से संकर लालवानी इस्ति अनीता नागर सिंग चोहान की भी मजबूत है लेकिन भारती जनता पार्टी कहीं किसी प्रकार की कोई कमी नहीं चोड़ना चाह रही है कहीं कोई चूक नहीं करना चाह रही है यही वज़े है कि मुखमंत्री डॉक्टर मोहनी आदो ने खुद मोर्चा शंभाला हुआ है औ और जनता अब किसके पक्षमें नहीं देगी एक हैर समय बताएगा नतीज़ आने के बाद इस पस रुपाएगा बहुत शुक्री आपका बने रहेगा और भी अपडेट्स लिंक है